नमस्कार, Sansad TV में आपका स्वागत है। मैं हूँ Harsh Ranjan. जीवन में संवाद का बहुत ही महत्व है। जीवन इसी से आगे बढ़ता है और संवाद से ही आगे बढ़ता है देश। संवादहीनता शून्य पैदा करती है, जबकि संवाद शिखर पर ले जाता है। और आज हम संवाद कर रहे हैं केंद्रीय मंत्री Dr. Jitendra Singh से। आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपके पास एक नहीं अनेक प्रमुख मंत्रालयों और विभागों की जिम्मेदारी है। आप प्रधानमंत्री कार्यालय में राज्य मंत्री हैं, साथ ही आपके पास विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय और भू विज्ञान मंत्रालय का स्वतंत्र प्रभार भी है। आप कार्मिक जन शिकायत एवं pension राज्य मंत्री हैं। परमाणु ऊर्जा विभाग और अंतरिक्ष विभाग भी आप ही देखते हैं। स्वागत करता हूं आपका Sansad TV में। संसद का सत्र चालू है और ऐसे में आपने हमें समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे बात कहां से शुरू करूं, इतने विषय हैं संवाद के लिए। good governance से आपका नज़दीकी का रिश्ता रहा है, आप इसके पैरोकार रहे हैं। पिछले 6-8 वर्षों में गवर्नेंस के स्तर पर सरकार ने क्या काम किया है जिसे आप उल्लेखित करना चाहेंगे?
नहीं, सबसे पहले तो मुझे धन्यवाद करना है हर्ष जी कि आपने, बेशक संसद का सत्र जारी है और व्यस्तता अधिक है, परंतु फिर भी संवाद के माध्यम से हमें लोगों के रूबरू होने का अवसर रहता है, इसके लिए आपका आभार। जहाँ तक आपने बात की है सुशासन की, good governance की, तो मैं तो ये कहूँगा कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र Modi जी के कार्यकाल का एक प्रमुख हाईलाइट रहा है कि अनेकों ऐसे सुशास-, सुशासन को लेकर के ऐसे सुझाव, ऐसे ऐसे रिफॉर्म्स लाए गए जो अपने आप में क्रांतिकारी भी थे, जो पिछली कई परंपराओं से और पद्धतियों से हट कर के थे। और ये इसलिए संभव हुआ कि प्रधानमंत्री Modi जी ने सदा ही, जब से वो मुख्यमंत्री थे तब से लेकर के अनेकों सुशासन को लेकर के इस प्रकार के सुधार लाने का प्रयास किया कि जिससे आम नागरिक के जीवन में सरलता आए, प्रशासन में पारदर्शिता आए, नागरिक भागीदारी हो, जवाबदेही हो। और इसको संभव बनाने के लिए उन्होंने अनेकों, जैसे मैं कहूँगा कि his capacity to break the taboos of the past, उदाहरण के तौर पर सरकार बनने के 2-3 माह के भीतर ही लगभग सितंबर 2014 में अंग्रेज़ों के समय से चली आ रही थी एक कुरीति, dubious legacy of the British empire, जिसे कहा जा सकता है कि हर नौजवान को अपने दस्तावेज़, अपने डॉक्यूमेंट किसी गेस्टेड अफसर से हस्ताक्षरित करके अटेस्टेशन करना पड़ता था।
उस लगभग दो शताब्दी से चली आ रही प्रथा को समाप्त कर दिया गया और सेल्फ अटेस्टेशन का प्रावधान लाया गया। और मुझे लगता है कि उस एक निर्णय के माध्यम से सरकार नई नई बनी थी, देश के कोने कोने में ये संदेश देने का काम हुआ कि अब Modi जी के नेतृत्व में एक ऐसी सरकार है जिसमें इतना आत्मविश्वास है कि वो अपने देश के नौजवान पर भरोसा कर सके। और उसके बाद एक के बाद एक प्रधानमंत्री जी ने लाल किले के परिसर से 15 अगस्त के अपने संबोधन में एक सुझाव दिया कि छोटे पदों के लिए Interview की प्रथा को समाप्त किया जा सकता है क्या, क्योंकि अक्सर शिकायतें आया करती थी भाई भतीजावाद की, लेन देन की इन नियुक्तियों में।
जी जी।
और मुझे खुशी है कहते हुए कि डीओपीटी के विभाग ने मात्र तीन महीने में प्रक्रिया को संपन्न किया और पहली जनवरी 2016 में से लेकर के 2016 पहली जनवरी से Interview की प्रथा को समाप्त कर दिया गया। स्किल टेस्ट को क्वालिफाइंग टेस्ट बना दिया गया ताकि पारदर्शिता भी हो और लेवल प्लेइंग फील्ड हर नौजवान को दिया गया। इसी प्रकार अगर आप इन सुधारों की बात करें तो मुझे लगता है कि सारा दिन लग जाएगा। बहुत सारे ऐसे संवेदनशील सुधार या रिफॉर्म जिसका मैं ये कहूँगा कि ना केवल प्रशासन को लेकर के उनको सुधार कहा जा सकता है, बल्कि आर्थिक और सामाजिक दृष्टि से भी सोशो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। उदाहरण के तौर पर pension विभाग को लेकर के आधुनिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए किस प्रकार से सरलता लाई जा सके। जीवन प्रमाण पत्र पहले हुआ करता था, हर pension प्राप्त करने वाले व्यक्ति को प्रतिवर्ष डॉक्टर के आगे पेश होने होकर के अपने जीवन जीवित होने का प्रमाण लेना पड़ता था, जो किसी हद तक अमानवीय था।
जी।
हमने टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए बायोमेट्री का इस्तेमाल किया और जब छः आठ महीने पहले ही आज से ये पता चला और ध्यान में लाया कि किसी ने के पचहत्तर अस्सी वर्ष की आयु के बाद, क्योंकि लाइफ स्पैन बढ़ता जा रहा है हिंदुस्तान में, तो हाथों के निशान भी थोड़े बहुत बदलने लगते हैं, फिंगरप्रिंट्स। तो हमने मेरे ख्याल से सरकार में पहला ऐसा विभाग था जिसने फेस रिकग्निशन टेक्नोलॉजी का उपयोग किया। मात्र पेंशनर अपना चेहरा देखे अपने मोबाइल के कैमरे में, वो लिंक हो जाता है आधार के साथ, और मात्र 60 सेकंड के भीतर जो संबंधित बैंक है उनके उनको उनका जीवन प्रमाण पत्र उपलब्ध हो जाता है। इसी प्रकार फैमिली pension को लेकर के, बेटियों को लेकर के एक कानून था कि यदि कोई सेपरेटेड डॉटर, डिवोर्स डॉटर, कोई तलाकशुदा बेटी परिवार में है तो उसे अपने पिता अथवा अपने नेक्स्ट ऑफ किथ किन के मृत्यु के बाद फैमिली pension का अधिकार उसी सूरत में रहेगा जबकि उसने तलाक की जजमेंट, उसका फैसला अदालत से उपलब्ध करवा के उसकी प्रति वहाँ पर उपलब्ध करवाई होगी।
हम्म।
लेकिन आप जानते हैं कि हिंदुस्तान में तो तलाक के फैसले बीस बीस साल, बीसों साल नहीं होते, तो हमने उसको समाप्त किया।
जी।
केवल वो अपनी रिट पिटीशन दायर कर दे और वो हकदार हो जाएगी फैमिली pension की। इसी प्रकार से एक, एक और प्रावधान था कि यदि 10 साल सरकारी नौकरी पूरी ना हुई हो और दुर्भाग्यपूर्ण किसी कर्मचारी की मृत्यु हो जाए तो उसको फैमिली pension का अधिकार नहीं रहता उसके परिवारजनों। हमने उसको भी हटा दिया, क्योंकि हमने कहा कि साहब किसी से पूछते तो हम है नहीं कि भाई तुम मरने वाले हो तो तुम्हें चॉइस दी जाती है कि 10 साल तुम्हारी नौकरी नहीं। तो जब उसको अपने मृत्यु का समय तय करने की स्वतंत्रता नहीं दी कुदरत ने, तो भला हमें क्या अधिकार है कि हम उसके परिवार को वंचित करें। तो इस तरह से अनेकों ऐसे प्रावधान एक के बाद एक जो मैं समझूंगा कि कई वर्ष पहले आ जाने चाहिए थे, लेकिन चूँकि पिछली सरकारों में वो स्टेटस कोइस्ट अप्रोच थी, Modi जी ने पहली बार इस सारे, और ये ऐसी सरकार है जिसने अब तक लगभग 1600 पुराने नियम समाप्त कर दिए।
जी।
आमतौर से तो हर सरकार इस बात में कहने में गर्व महसूस करती है और श्रेय लेने की कोशिश करती है, साहब हमारे कार्यकाल में फ़लाँ कानून आया, फ़लाँ नियम आया। ये ऐसी सरकार है जो ये कहने में बड़ा गर्व महसूस करती है कि हमने 1600 आज तक ऐसे नियम हटा दिए जो कहीं ना कहीं आम नागरिक के जीवन में किसी प्रकार से बाधा पड़ रहे थे या उसमें दुविधा ला रहे थे।
विकास के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम नई चीज़ों के साथ साथ जो पुरानी चीज़ें हैं उसको अनलर्न भी करें, और टेक्नोलॉजी भी हमें यही सिखाती है, जब तक अनलर्निंग का अप्रोच नहीं होगा नई चीज़ें हम उस तरीके से नहीं ला सकते हैं। आपने बिल्कुल सही कहा, जो अटेस्टेशन की प्रक्रिया थी एक ज़माने में उस दर्द से मैं भी गुजरा हूँ और मुझे लगता है कि हर कोई गुजर रहा था कि आपको जहाँ भी अप्लाई करना हो अटेस्टेड कराने के लिए किसी गैजेटेड अफसर की तलाश में आप घूमते रहिए और न जाने कितने देश का मैन आवर उससे नष्ट होता था।
न केवल मैन पावर, इसके अतिरिक्त जिस पृष्ठभूमि से हम लोग आया करते थे, जब हम नौवीं दसवीं कक्षा में पहुंचते और ये कहा जाता कि आपको अटेस्टेशन कराना, तो हमने कभी किसी गेस्टेड ऑफिसर के दर्शन नहीं किए होते। तो कल्पना आती कि देखने में कैसा होगा, कैसा लगेगा, दो नाक होंगे, चार कान होंगे, कहाँ उपलब्ध होगा।
जी।
और जैसे आपने कहा कि स्वयं आप भुक्तभोगी हैं, मैं स्वयं जब ग्यारहवीं कक्षा में था तो मुझे किसी ने कहा कि साहब मैं तुम्हारे गेस्टेड ऑफिसर से दस्तखत करवा देता हूँ, और मुझे पाँच रुपये देने पड़े, वो भी मैंने किसी और ने दिए कि उस समय मेरी जेब में उस तरह का नहीं था। तो ये एक मैल प्रैक्टिस का भी साधन बन चुका था। लेकिन जैसे मैंने कहा, एक बहुत बड़ा संदेश ये भी साथ में गया कि here is a government which has the confidence to trust the youth of this country. और जिस देश में सत्तर प्रतिशत से अधिक जनसंख्या चालीस वर्ष से कम लोगों की हो, भला how can we move ahead without doing business with this huge population. तो मुझे लगता है कि Modi जी ने जो भी प्रशासन को लेकर के सुधार लाए, उनका बहुत दूरगामी आर्थिक एवं सामाजिक प्रभाव भी रहेगा।
जी। डॉक्टर Jitendra Singh, ये डॉक्टर जो है ये एमबीबीएस डॉक्टर हैं, जो हमारे देश के लोग नहीं जानते हैं उनके लिए, और आपका डायबिटिक्स पर बहुत ही रिसर्च रहा है, आप जाने माने डॉक्टर रहे हैं, फिजिशियन रहे हैं, मरीज़ों की नब्ज़ देखकर आप इलाज कर देते हैं, दवा देते हैं, डायग्नोसिस करते हैं। इसी तरीके से देश में जो खराबियां हैं, गड़बड़ियां हैं, उसकी नब्ज़ पकड़ के भी good governance के लिए लोगों को प्रेरित करते हैं। ये एक बहुत अच्छी चीज़ है और हम आगे बढ़ रहे हैं। आप चूँकि विज्ञान और प्रौद्योगिकी की भी मंत्री हैं और अंतरिक्ष के क्षेत्र में हमने काफ़ी काम किया है। दो दिन पहले ही आपने संसद में अंतरिक्ष की यात्रा पर कुछ डेटा शेयर किया है। लगभग साठ का वो दशक था जब हमारी अंतरिक्ष यात्रा शुरू हुई थी भारत की, और साइकिल पर रॉकेट ले जाने का सामान असेंबल करने के लिए जाता था। आज साठ साल हो रहे हैं, हम चंद्रमा पे भी पहुंच रहे हैं। इस यात्रा को आप कैसे कंपाइल करेंगे?
देखिए हर्षी, मैं तो ये कहूँगा कि यदि आप किसी बच्चे को ये कहानी सुनाएं तो उसे लगे जैसे कोई फेरी टेल है, किसी परियों के देश की कहानी है दूसरी। आपने ठीक कहा, हमारी अंतरिक्ष की यात्रा साठ के दशक में प्रारंभ हुई और वो ऐसा समय था जबकि सोवियत यूनियन और यूएसए, अमेरिका जैसे देश चांद की धरती पर मानव उतारने की तैयारी कर रहे थे और हम कहाँ थे? हम गीत गाते थे चंदा मामा दूर के। तो वो स्थिति थी हमारी from a very primitive stage. लेकिन हमारे वैज्ञानिकों में वो प्रतिभा थी, उनकी आंखों में सितारे थे। सारा भाई ने जब ये काम शुरू किया, जैसे आपने कहा कि साइकिल के कैरियर पर लॉन्चिंग व्हीकल ले जाना, और इस तरह से आज वो नौबत आई है क्योंकि सन उन्नीस सौ उनहत्तर में अमेरिका ने अपना पहला व्यक्ति, पहला मानव चांद की धरती पर उतारा था, नील आर्मस्ट्रांग, और उसने वहाँ पर चांद की धरती पर थोड़ा सा एक सैर की, थोड़ी सी टहल पोशी की और बीबीसी ने एक फिल्म रिकॉर्ड की जिसमें उन्होंने बड़ा एक वाक्य कहा था जो बड़ा प्रसिद्ध हुआ कि one small step for man, giant step for mankind.
जी जी।
तो अभी कुछ मास पहले अमेरिका के कुछ वैज्ञानिक साथी थे, तो मैं उनसे ये बात साझा कर रहा था। मैंने कहा नील आर्मस्ट्रांग चांद की धरती पर टहले तो ज़रूर, लेकिन वहाँ पर पानी की मौजूदगी को नहीं देख पाए। ये हमारा चंद्रयान था जो बाद में गया और वहाँ से चित्र लेकर आया चांद पर जल की उपस्थिति के, और वाटर एच टू ओ, क्योंकि उसका संबंध है with the possibility of human habitat. कितनी महत्वपूर्ण जानकारी ये हमारा मिशन लेकर के आया। कहने का तात्पर्य है कि देर से शुरू करने के बाद भी इतनी तीव्र गति से हम आगे बढ़े। और मैं तो ये कहूँगा कि विशेषकर पिछले आठ साढ़े आठ वर्षों में प्रधानमंत्री Modi जी ने अनेकों ऐसे क्रांतिकारी फैसले लिए। स्पेस अंतरिक्ष विभाग जो गोपनीयता के पर्दे में काम करता था उसको प्राइवेट पार्टिसिपेशन के लिए खोल दिया गया। आज नौबत यह है कि हमारे पास एक सौ दस से अधिक प्राइवेट स्टार्टअप्स हैं। अभी आपने देखा होगा समाचारों में स्काई रूट ने अपना प्राइवेट रॉकेट लॉन्च किया।
जी।
इतना ही नहीं, आज हम इस स्थिति में हैं कि हम विदेशी सैटेलाइट्स श्रीहरिकोटा से लॉन्च करते हैं।
छोड़ रहे। मेरे पास एक इससे डेटा है, मैं इसको पढ़ना चाहूँगा। एक सौ सतहत्तर, one seventy seven foreign satellites, उन्नीस देश, और ये देश कौन-कौन से हैं? Australia, Brazil, France, Israel, Japan, Malaysia, Singapore, UK, USA भी। ये वो देश हैं जिनके एक सौ सतहत्तर सैटेलाइट हमने छोड़े, हमने लॉन्च किए।
ये क्या कहता है?
मैं ये आप बिल्कुल आपने ठीक कहा, ये बहुत उत्साहवर्धक बात है, लेकिन इसके साथ साथ एक और बात आपको मैं जोड़ूं जिससे आपको गर्व महसूस होगा, दर्शकों को भी, कि अभी तक हमारे यहाँ से विदेशी सैटेलाइट जो लॉन्च हुए हैं उनकी संख्या है तीन सौ पचासी, और इन तीन सौ पचासी में से तीन सौ तिरपन यानी लगभग अस्सी प्रतिशत पिछले साढ़े आठ वर्षों में, यानी Modi जी के प्रधानमंत्री के बाद।
बनने के बाद, और ये पा, पाँच साल का डेटा है जो मैंने 170
और इसके अतिरिक्त और ये पाँच साल में, यानी ये सारा क्वांटम जंप जो हुआ है ये Modi जी के कार्यकाल में हुआ है। इसके अतिरिक्त ना केवल ये बल्कि ये एक हमारे लिए स्टेट एक्सचेकर के लिए आमदनी का भी साधन बना, और उसमें भी आंकड़े बड़े दिलचस्प हैं। उदाहरण के तौर पर अगर आप यूरोज़ में देखें तो 220 मिलियन यूरोज़ अभी तक इन यूरोपियन सैटेलाइट्स के माध्यम से कमाए गए, जिसमें से एक सौ सतासी मिलियन यूरोज़ Modi जी के कार्यकाल में। अगर आप डॉलर की बात करें तो छप्पन मिलियन डॉलर्स, जिसमें से उनतालीस मिलियन डॉलर पिछले साढ़े आठ वर्षों में। तो कहने का तात्पर्य है कि Modi जी ने ना केवल टेक्नोलॉजी को प्रोत्साहित किया, बल्कि जो बाधाएं कई वर्षों से चली आ रही थी, जिनको हटाने में सब लोग संकोच करते थे, जैसे मैंने कहा स्टेटस कोइस्ट अप्रोच के तहत, उनको लांग करके उन्होंने हमें इस तरह की स्वतंत्रता दी, क्योंकि आज के युग में जब भारत अपने आप को एक भौगोलिक दुनिया का हिस्सा मानता है, part of the global world, तो we have to live up to global benchmarks, तभी तो हम शिखर पर पहुंचेंगे। और उसके लिए जो रास्ता हमवार करने का काम था वो पिछले आठ नौ वर्षों में हुआ है। और इसके अतिरिक्त एक बड़ी और महत्वपूर्ण बात जो दर्शकों के साथ भी संबंधित है, वो ये कि अब भारत का अंतरिक्ष विज्ञान और उसके कार्यक्रम मात्र रॉकेट लॉन्चिंग तक सीमित नहीं है। आज पिछले आठ नौ वर्षों में प्रत्येक सेक्टर में स्पेस एप्लीकेशंस का इस्तेमाल हो रहा है, चाहे वो रेलवे लाइनिंग है, अनमैन्ड रेल क्रॉसिंग्स है, रोड्स एंड बिल्डिंग्स है, स्मार्ट सिटीज़ हैं, चाहे वो टेलीमेडिसिन है, चाहे वो डिजिटल हेल्थ है। लगभग space technology has entered every Indian household.
ये आप जरा समझाने की कोशिश करें, जैसे बहुत मैं स्वयं नहीं समझ पाया था बहुत सालों तक कि स्पेस टेक्नोलॉजी से रेल दुर्घटनाएं कम हो गई, स्पेस टेक्नोलॉजी से कृषि उत्पादन बढ़ गया, ये कैसे?
दरअसल हर प्रकार की टेक्नोलॉजी इस समय देश में उपलब्ध है, जो विदेश में वही भारत में। लेकिन एक तो उसकी जानकारी का अभाव, दूसरा उसको उपयोग करने की मनस्थिति नहीं, मानसिकता नहीं।
Modi जी के कार्यकाल में हमने एक प्रयोग किया था 2016 में, स्पेस टेक्नोलॉजी के वैज्ञानिकों का बैठना करवाया प्रत्येक मंत्रालय और विभाग से, ताकि वो समझा सकें कि उनके पास कौन-कौन सी ऐसी एप्लीकेशन है जो वहाँ इस्तेमाल की जा सकती है। उदाहरण के तौर पर जब आपने रेल के दुर्घटनाओं की बात की तो एक समय था जब एक के बाद एक काफ़ी सारे रेल दुर्घटनाएं हुई थी। स्पेस टेक्नोलॉजी के माध्यम से, सैटेलाइट इमेजिंग के माध्यम से आप ये दरियाफ्त कर सकते हैं कि 10-12 किलोमीटर की दूरी पर अगर कोई पोटेंशियल ऑब्स्ट्रक्टिंग ऑब्जेक्ट है उसकी आप चित्र आपको प्राप्त हो जाएगा और ड्राइवर को समय मिल जाएगा ब्रेक लगाने का। इसी तरह से रोड्स, बिल्डिंग, स्मार्ट सिटीज़ में सर्वे का काम, बाकी सारे काम आज स्पेस टेक्नोलॉजी के माध्यम से होते हैं। ये Modi जी के ही कार्यकाल में हुआ कि जियो स्पेशियल गाइडलाइंस बदल दी गई। वो ज़माना जाता रहा जब वो सर्वे किया जाते लंबी लंबी दूरबीन के साथ। अब वहाँ ड्रोन का इस्तेमाल होता है, रडार का इस्तेमाल होता है और स्पेस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है। और ड्रोन के नियमों में भी सरलीकरण Modi जी ने किया।
जी,
पहले ड्रोन के ऊपर इतनी बाधाएं थी, उसके नतीजे के तौर पर आज ड्रोन एग्रीकल्चर में इस्तेमाल होता है, कृषि में एक ही समय में सिंचाई, एक ही समय में कीटाणुनाशक, एक ही समय में खाद। और ऊंची ऊंची फसल जहां तक आदमी सिंचाई नहीं कर सकता कि आदमी के कद के ऊपर से चले जाती थी, वहां जाके ड्रोन पानी की सिंचाई करके आता है। ये सारी टेक्नोलॉजी जो हमारे पास उपलब्ध थी, जल जीवन मिशन को लेकर के Modi जी ने ही वो विभाग बनाया, लेकिन कुआं खोदने के लिए कितना समय लग जाता, कितना पैसा लग जाता, कितना मैन पावर लग जाती, बाद में पता चलता कि नीचे पानी नहीं निकला। आज हेलीबॉर्न टेक्नोलॉजी हमारे पास मौजूद है, ऐसे हेलीकॉप्टर घूमता है और नीचे के चित्र आपके, आपको उपलब्ध करवाता है। ये सारी टेक्नोलॉजी हमारे पास उपलब्ध थी, लेकिन इसका उपयोग नहीं हो रहा था क्योंकि जानकारी का भी अभाव था। हमने एक और भी प्रयोग किया है कि छः सात मंत्रालय और विभाग जो भारत सरकार में हैं विज्ञान को लेकर के, उसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, सी एस आई आर है, अर्थ साइंसेज है, बायोटेक्नोलॉजी है, I am D है, इन स्पेस है, एटॉमिक एनर्जी, इनकी सामूहिक बैठक प्रति माह मैं स्वयं कन्वीन करता हूँ, तो सभी आपस में साझा करते हैं।
ये वही जो 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने शुरुआत की थी।
2016 में, 2016 में हमने स्पेस टेक्नोलॉजी को लेकर के सबके साथ बिठाना शुरू किया था।
जी,
अब उसी अनुभव से सीख करके अब सभी, पहले तो इंट्रा इंटेग्रेशन, क्योंकि साइलोज का ज़माना जाता रहा, क्योंकि अगर हमें पर्याप्त परिणाम हासिल करने हैं तो हमें इंटेग्रेट होकर के चलना होगा। तो पहले तो इंट्रा इंटेग्रेशन, यानी साइंस के साथ संबंधित सारे विभाग एक साथ इकट्ठा हों, यानी ये ना हो कि इस कमरे में भी कोविड को लेकर शोध हो रहा है, इस कमरे में लेकर हो रहा है, वो अपना वेंटिलेटर बना रहा है, वो अपना बना रहा है, और उससे मैन पावर भी जाया जाती है, उसमें फाइनेंशियल भी थोड़ी सी लाइबिलिटी ज़्यादा रहती है।
जी।
तो उसको हमने इकट्ठा किया और फिर उन विभागों को कहा कि आप बाकी सेक्टोरल विभागों के साथ जा कर के बैठिए। यानी आज के ज़माने में डिजिटल हेल्थ जिसका Modi जी ने लाल किले से जिक्र किया था, बहुत हद तक निर्भर है इस, इन टेक्नोलॉजीज़ पर और उनका कैसे उपयोग किया जा सके, चिकित्सा के साथ संबंधित पॉलिसी मेकर्स को या चिकित्सकों को इसकी जानकारी रहे। इसी प्रकार हर विभाग में, चाहे वो कृषि का विभाग हो, चाहे वो शिक्षा का विभाग हो, टेली एजुकेशन का हो, उसमें किस प्रकार से टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जा सकता है। और ये निरंतर एक क्रम है, ये डायनेमिक है।
जी।
जो आज है वो कल नहीं है, जो कल आने वाला है आज हमें मालूम नहीं है, और जो कल आने वाला है इतनी तेज़ी से आ जाए कि कल सुबह होने से पहले आज शाम को ही आ जाए। यानी एक तरफ तो एवोल्यूशन निरंतर जारी है, दूसरी तरफ उसका पेस भी बढ़ गया पिछले वर्षों की तुलना में।
बिल्कुल, आपने <clears throat> सही कहा कि हम न सिर्फ अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में आगे बढ़कर चाँद तक पहुँच रहे हैं, दूसरे डिपार्टमेंट्स भी जो हैं, दूसरे क्षेत्र भी हैं, उसका लाभ उठा रहे हैं। यहाँ तक कि भारतीय अर्थव्यवस्था को भी इससे फ़ायदा हो रहा है, क्योंकि हमारे पास फॉरेन रिजर्व आ रहे हैं। आपके पास और भी मंत्रालय हैं, हम उसके बारे में बात करेंगे। एक स्पेस से रिलेटेड एक आखिरी सवाल ये है कि नई अंतरिक्ष नीति पर भी चर्चा हो रही थी, ये क्या है, कब तक आने की उम्मीद है?
उस पर अभी विचार जारी है, लेकिन बहुत सारी उस पर कार्रवाई हो चुकी है। उदाहरण के तौर पर जिसको मीडिया ने कहा अनलॉकिंग ऑफ स्पेस, यानी प्राइवेट सेक्टर के लिए खोल देना, ये भी उसी का एक हिस्सा है। उसके बाद एक पीएसयू स्थापित की गई जिसका नाम था in space to act as interface between private public sector. इसी प्रकार जियो स्पेशल गाइडलाइन जो नई आई, पहले आपको सर्वे करने के लिए दस जगह से अनुमति लेनी पड़ती थी, अब आपको पोर्टल बना दिया गया, आप उसके अंदर जाते हैं, आपको स्वयं पता चल जाता है कौन सा आपने इजाज़त देनी है, कौन सी नहीं देनी है। और उसका इतना अधिक सरलीकरण हो चुका है कि हमारे पास जैसे स्वामित्व का कार्यक्रम हमने एक अभियान शुरू किया है पंचायतों का मैपीकरण का, तो आबाद पंचायतों की संख्या देश भर में लगभग तीन लाख पचहत्तर हज़ार है। मुझे लगता है एक साल के भीतर हमने दो लाख पंचायतों का ये, ये मैपिंग का काम मुकम्मल कर दिया।
आपको ये जानकर बेहद खुशी हो गई सर कि Sansad TV पंचायतों पर एक ख़ास कार्यक्रम बनाता है, लोकतंत्र मेरी ताकत पंचायत के नाम से, और हमने स्वयं देश के कम से कम पचासों पंचायतों का भ्रमण किया और वहाँ की रिपोर्ट्स बनाई। ये एक्चुअली ये सारी चीज़ें उपलब्ध हैं पंचायतों में और पंचायतों का सशक्तिकरण बहुत तेज़ गति से हुआ है।
सशक्तिकरण भी हुआ और इसमें गवर्नेंस का भी एक एक अंग आ जाता है कि जो ह्यूमन इंटरफेस था कि पटवारी के दफ्तर के बार बार चक्कर लगाने, फिर दस्तावेज़ हासिल करने के लिए अलग शिद्दत से कोशिश करना, वो सब जाता रहा। अब स्वयं किसान या जो भी ज़मीन का मालिक है अपनी जानकारी स्वयं एक्सेस कर सकता है। इसी तरह से विज्ञान के बहुत से अन्य कार्यक्रम और बहुत से अन्य क्षेत्र जिनके बारे में देश में बहुत अधिक जानकारी नहीं थी, Modi जी ने करवाई। अगर आप मुझे अनुमति दें तो मैं एक उदाहरण दूंगा अर्थ साइंसेज का।
जी।
अर्थ साइंसेज की ये ये आलम था कि 2014 से पहले मुझे लगता है कि देश में बहुत सारे लोगों को मालूम ही नहीं था कि इस प्रकार का मंत्रालय है।
जी।
तो बहुत साल पहले, एक बार 10-12 वर्ष पहले हमारे एक मित्र होते थे सेक्रेटरी अर्थ साइंसेज, तो मैंने उनसे ऐसे ही व्यंग में पूछा कि क्या, मैंने कहा अगर आप दिल्ली में सर्वे करें तो क्या ज़रा ये दिलचस्पी रहेगी जानने में कि how many people know where on earth is the office of the earth sciences department. इस तरह का आलम था। आज Modi जी ने लाल किले से deep sea mission, deep ocean mission का जिक्र किया, व्याख्या की, उल्लेख किया, और एक बार नहीं, 2021 के स्वतंत्रता दिवस में भी और 2022 में भी, क्योंकि पहली बार उन्होंने ये महत्व समझा और लोगों को समझाया कि हमारे पास साढ़े सात हज़ार किलोमीटर कोस्टल लाइन है, सबसे बड़ा सबसे लंबा समुद्र तट कहीं है तो भारत के पास है, और हमारे पास एक सागर है जिसका नाम देश के नाम पर है, इंडियन ओशन, किसी और के पास नहीं।
जी। जी।
ऑस्ट्रेलिया एक सब एक कॉन्टिनेंट भी है, कंट्री भी है, आइलैंड है, लेकिन सागर का नाम ऑस्ट्रेलियन ओशन नहीं है हमारे नाम, क्योंकि इसके अंदर सरमाया छिपा हुआ। और अगले 25 वर्षों में जो अमृत काल का समय जिसे Modi जी बार बार कहते हैं, उसमें जो हमारी वैल्यू एडिशन होगी हमारी economy में, हमारी अर्थव्यवस्था, वो उन साधनों से, उन रिसोर्सेज से होगी जो अनएक्सप्लोर्ड रहे, और उन एक्सप्लोर्ड रिसोर्सेज में हमारे ओशन रिसोर्सेज के भीतर जो छुपी हुई संपत्ति है, जो हीरे जवाहरात है, जो living and non living, living में आपकी फिशरीज, नॉन लिविंग में आपके मिनरल्स, मेटल्स।
जी। जी।
इसी तरफ दूसरा हमारे हिमालय पहाड़ों के रिसोर्सेज, पहली बार अरोमा मिशन शुरू किया गया, लेवेंडर कल्टीवेशन, एग्रीटेक स्टार्टअप्स का एक नया कॉन्सेप्ट Modi जी ने दिया। बहुत कम लोग इस बात को समझ पाते हैं कि 2014 से पहले इस देश में स्टार्टअप्स की संख्या मात्र साढ़े तीन सौ थी, आज लगभग बढ़ कर के नब्बे हज़ार तक पहुंच रही है और सौ से अधिक यूनिकॉर्न है। बायोटेक्नोलॉजी का किसी को किसी को जानकारी नहीं थी इस क्षेत्र की, मात्र पचास हमारे पास स्टार्टअप्स होते थे बायोटेक स्टार्टअप्स 2014 से पहले, आज बढ़ कर के लगभग पचपन हज़ार हो गए, यानी सौ गुना अधिक।
जी।
और इसलिए कि इस सरकार ने इस प्रकार की व्यवस्था पैदा की, अनेबलिंग कंडीशंस पैदा की कि युवा इस तरफ आकर्षित होने लगे, उन्हें अपनी जीविका के भी, और साथ ही साथ स्टार्टअप, एकेडमिया, रिसर्च इंडस्ट्री, इसको जोड़ दिया गया। यानी ऐसा ना हो कि शोध हो तो लेबॉरेटरी तक के प्रयोगशाला तक सीमित रहे, वो आपकी जीविका कमाने का साधन बन सके और इस प्रकार वो स्टार्टअप्स को आकर्षित कर सके।
सीमित रहें बाहर।
आ, समय बहुत कम बचा है और हम pension पर एक छोटा सा जवाब आपसे ज़रूर चाहते थे कि नई pension योजना जो है, NPS जो है, बहुत सारे राज्य अब पुरानी स्कीम पे जाना चाह रहे हैं। संक्षेप में आप बताएँ कि क्या फ़र्क है दोनों में और कहाँ होना चाहिए हमें?
नहीं, ये एक्चुअली इसके दोनों ही पहलू हैं। इसमें कुछ लोगों को कुछ ही में सुविधा रहती है, कुछ को किसी में सुविधा रहती है। जब नहीं लाई गई तो उस समय की सरकारों ने ये समझा कि शायद फाइनेंशियली इसमें हमें लाभ रहेगा, लेकिन इसमें कुछ बीच का रास्ता ढूँढने का भी प्रयास जारी है, ताकि आखिरकार तो ये एक कर्मचारी की सुविधा के लिए है और वो किस प्रकार से ऑप्टिमम आउटकम के साथ सुविधा उपलब्ध करवाई जा सके, उस पर विचार चल रहा है।
good governance और जो विकास है वो सिर्फ दिखना ही नहीं चाहिए, सिटीजन्स को फील भी होना चाहिए। और हमें लग रहा है कि अब लोग महसूस कर रहे हैं नई चीज़ों को लेकर कि ये महसूस हो रहा है।
मैं ये, मैं आपकी बात में ये बात जोड़ दूँ कि इसका सबसे हमारे पास नुमाया उदाहरण है नॉर्थ ईस्ट का। 2014 में जब ये सरकार आई तो पूर्वोत्तर में कम से कम तीन ऐसे प्रदेश थे जहाँ लोगों ने रेलगाड़ी नहीं देखी थी, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश। आज वहाँ पटरियों का जाल बिछा है, ईटानगर से अरुणाचल एक्सप्रेस चलती। तीन चार ऐसे प्रदेश थे जहाँ हवाई अड्डे नहीं थे। सिक्किम में हवाई अड्डा इस सरकार ने बनाया, अरुणाचल प्रदेश में हवाई अड्डा अभी तैयार हुआ, शिलोंग में छोटा सा हवाई अड्डा था।
जी।
इसी प्रकार सड़कों का जाल बिछ गया। एक ज़माने में वहाँ से युवा बाहर आने में हिचकिचाहट करते थे, यहाँ आते थे उनको थोड़ी सी असुविधा रहती थी और नौकरियाँ वहाँ पर उपलब्ध नहीं थी। आज आप टूरिज़्म इंडस्ट्री, होटल इंडस्ट्री में आपको नॉर्थ ईस्ट के युवा मिलते हैं। कहने का तात्पर्य ये कि ये गवर्नेंस का मॉडल जो Modi जी ने दिया है, ये ना केवल सुशासन के लिए या प्रशासन को सुधारने के लिए, बल्कि अनेकों क्रांतिकारी बदलाव सामाजिक स्तर पर, आर्थिक स्तर पर लाने के लिए। और जैसे Modi जी ने आरंभ में एक बात कही थी कि उनकी सरकार का ये प्रयास रहेगा कि देश के वो हिस्से जो कहीं ना कहीं पिछली सरकारों की प्राथमिकता से छूट गए, उनको बराबर के स्तर पर लाया जा सके, ताकि भारत माता का सामूहिक विकास संभव हो सके, अन्यथा नहीं होगा।
जी।
और वो इस सरकार ने करके दिखाया।
डॉक्टर सिंह, अब वक्त समाप्त हो रहा है। आप Sansad TV के स्टूडियो आए, हमसे बातचीत की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद हर्ष जी, धन्यवाद।
नमस्कार। संवाद में आज इतना ही। अगले हफ्ते हम फिर किसी और शख्सियत के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दें। नमस्कार।